हेलो एवरीवन, ये मेरा पहला वीडियो है और इसमें हम सिर्फ quantum number find करने के ट्रिक्स पढ़ेंगे और कुछ भी नहीं, ठीक है। तो quantum number है क्या? quantum number बेसिकली किसी एटम के अंदर, इनसाइड एन एटम, किसी इलेक्ट्रॉन का एड्रेस है। अब इलेक्ट्रॉन का एड्रेस, इलेक्ट्रॉन कहाँ कहाँ हो सकता है किसी एटम के अंदर? सबसे फर्स्ट bohr के मॉडल के अनुसार बहुत सारे शेल्स होंगे, ठीक है। इन शेल्स के अंदर हमारे पास सब शेल्स होंगे। सबसे पहले शेल्स होंगे, शेल्स के अंदर हमारे पास सब शेल्स होंगे, सब शेल्स के अंदर हमारे पास ऑर्बिटल्स होंगे और इन ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, ठीक है। हमारे पास चार quantum number हैं, पहला है एन, दूसरा है एल, एम और एस। ये तीन quantum number schrodinger के wave equation से आए हैं और ये बाद में ऐड किया गया है, ठीक है। अब शेल्स जो हैं, किसी एटम के अंदर न्यूक्लियस होगा, फर्स्ट शेल होगा, सेकंड शेल होगा, थर्ड शेल होगा, फोर्थ शेल होगा, फिफ्थ शेल होगा, अप टू लेके इनफाइनाइट शेल तक होंगे। लेकिन किसी भी एटम के अंदर जीरोथ शेल नाम का कुछ भी नहीं हो सकता। अगर जीरोथ शेल नहीं है, मतलब हमारे पास शेल्स कहाँ से कहाँ तक है? हमारे पास शेल्स है वन से लेकर के इनफाइनाइट तक के, वन से लेके इनफाइनाइट तक। इन शेल्स के अंदर, इनसाइड the shells, shell के अंदर रहते हैं सब शेल्स। सब शेल्स का नाम आपने सुना होगा। सब शेल्स होते हैं एस, पी, डी, एफ। ये चार सब शेल्स सही में होते हैं। इसके अलावा इसके आगे जी, एच, आई, जे, ये इसके आगे के सारे शेल्स हाइपोथेटिकल, हाइपोथेटिकल। केवल केवल हम इन चार शेल्स का उपयोग करते हैं। चार शेल्स से आपने भी पढ़ा होगा कि फर्स्ट शेल के अंदर, फर्स्ट शेल के अंदर केवल वन एस सब शेल होता है। सेकेंड शेल के अंदर हमारे पास टू एस और टू पी होता है। थर्ड शेल के अंदर we have three S, three P, three D. Fourth shell के अंदर हमारे पास होता है four S, four P, four D, four F. Fifth shell के अंदर हमारे पास होगा five S, five P, five D, five F और फाइव जी, जिसमें से ये फाइव जी जो है ये हाइपोथेटिकल होता है, मतलब इसका उपयोग हम नहीं करते, बाकी हाइपोथेटिकली इसे मानते हैं। शेल्स के अंदर हमने देख लिया, शेल्स के अंदर हमारे पास थे सब शेल्स। सब शेल्स के अंदर आप सब जानते हैं हमारे पास होते हैं ऑर्बिटल्स। अब जो एस सब शेल है, एस सब शेल के अंदर आपने पढ़ा होगा एक बॉक्स बनाते हैं। इस एक बॉक्स का मतलब है इसमें एक ऑर्बिटल है। इस एक ऑर्बिटल में हम दो इलेक्ट्रॉन्स रख सकते हैं, ठीक है। किसी भी ऑर्बिटल में हम दो ही इलेक्ट्रॉन रखेंगे, ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। ऑर्बिटल का मतलब होता है एक बॉक्स।
पी सब शेल के अंदर हमारे पास तीन बॉक्स होते हैं। एक ऑर्बिटल में, एक ऑर्बिटल में हम दो इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, क्योंकि इसमें तीन ऑर्बिटल है, हमारे पास छह इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। डी सब शेल में हमारे पास में पाँच ऑर्बिटल होंगे और इन पाँच ऑर्बिटल्स में हम कुल मिला के दस इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। एफ सब शेल में हमारे पास में सात ऑर्बिटल होंगे, I assume you know this, सात ऑर्बिटल्स होंगे जिनमें हम कुल मिला के चौदह इलेक्ट्रॉन्स रख सकते हैं। अब इसी प्रकार इसमें एक ऑर्बिटल था, इसमें तीन है, इसमें पाँच है, इसमें सात है। अगला जो जी सब शेल आएगा आप एज्यूम कर सकते हैं कि उसके अंदर अगला ऑड नंबर जो कि होगा नाइन, नाइन, उसमें नाइन ऑर्बिटल्स होंगे। बाकी इसका उपयोग हम नहीं करते, फिर से मैं बता रहा हूँ ये हाइपोथेटिकल होता है। अब <clears throat> quantum number, हमारे पास शेल्स है, शेल के अंदर सब शेल्स है, सब शेल के अंदर हमारे पास ऑर्बिटल है, ऑर्बिटल के अंदर हमारे पास इलेक्ट्रॉन है। चारों quantum number N, L, M और एस एक एक चीज को दिखाते हैं, ठीक है। शेल का नंबर हमारे पास वन से लेके इंफिनिटी तक हो सकता है। सब शेल हमारे पास एस, पी, डी और एफ है। इसके लिए एक आसान सी चीज याद कर लें, S P D F zero one two three, this, this much simple, ठीक है, इतना काम कर लें। आगे एम को हम आगे देखेंगे, एस को भी आगे देखेंगे। अब मान लीजिए कहीं ऐसा लिखा है कि फास्फोरस के फिफ्टींथ इलेक्ट्रॉन के चारों quantum numbers हमें फाइंड करने हैं। फास्फोरस का फिफ्टींथ इलेक्ट्रॉन के चारों quantum numbers फाइंड करने के लिए सबसे पहले ये करें कि फास्फोरस की electronic configuration लिखें, जो हो जाएगी one S two, two S two, two P six, three S two, three P three. Phosphorus का पहले दो इलेक्ट्रॉन यहाँ है, चार, यहाँ छह हो गए, दस हो गए, ये दो बारह और तीन पंद्रह, पंद्रहवा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है। पंद्रहवा इलेक्ट्रॉन है थ्री पी का थर्ड इलेक्ट्रॉन। थ्री पी का थर्ड इलेक्ट्रॉन किस शेल में पाया जाएगा? तो ये पाया जाएगा थर्ड शेल में। किस सब शेल में पाया जाएगा? तो ये पाया जाएगा पी सब शेल में। किस ऑर्बिटल में और किस कौन सा इलेक्ट्रॉन होगा वो हम आगे देखेंगे। जो एन है, एन हमें शो करता है शेल का नंबर। यहां से हम देख के बोल सकते हैं शेल का नंबर कौन सा है, थर्ड शेल, तो इसके लिए एन की वैल्यू हो गई three. S P D F zero one two three हमारा सब शेल कौन सा है, पी। पी सब शेल के लिए एल की वैल्यू हो जाएगी वन, तो हमारे लिए एल की वैल्यू हम यहां लिखेंगे वन। अब नेक्स्ट है ऑर्बिटल। अब हम इस कॉन्फ़िगरेशन को देख करके ऑर्बिटल कौन सा है वो नहीं बता सकते, तो ऑर्बिटल देखने के लिए हम क्या करेंगे, इसे बड़ा करेंगे। बड़ा कर दिया हमने, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन है, पहला यहाँ, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ। अब बचपन में आपने जो नंबर स्केल बनाई होगी वो नंबर स्केल बनानी है, नंबर लाइन बनानी है। बीच में लिखें जीरो, पीछे लिखें माइनस वन, आगे लिखें प्लस वन। हमारा इलेक्ट्रॉन यहाँ तक के बारह इलेक्ट्रॉन हो गए थे थ्री एस टू तक के, ये तेरहवा, ये चौदहवा और ये पंद्रहवा इलेक्ट्रॉन है। पंद्रहवा इलेक्ट्रॉन जहां आ रहा है उस डब्बे का नंबर है प्लस वन, तो यहाँ एम की वैल्यू हो जाएगी प्लस वन।
अब रही बात एस की, तो एस दिखाता है स्पिन। इलेक्ट्रॉन दो तरीके से स्पिन कर सकता है, या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। अगर वो क्लॉकवाइज स्पिन करता है तो हम लेते हैं plus half, anti clockwise spin करता है तो लेते हैं माइनस हाफ। अभी फिलहाल ऊपर की तरफ है, ऊपर की तरफ का मतलब बाय कन्वेंशन माना गया है प्लस हाफ, तो हम यहां पर लेंगे प्लस हाफ, ठीक है। इसी प्रकार एक एग्जांपल और देखेंगे। मान लीजिए आपको कहा गया है कि पोटेशियम एटॉमिक नंबर 19 के लास्ट इलेक्ट्रॉन का चारों quantum number find करें, तो पोटेशियम की electronic configuration लिखिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six और फोर एस वन। ये हो गया, इसके नाइनटीन्थ इलेक्ट्रॉन आएगा फोर एस वन में। फोर एस वन कौन से शेल में होगा, तो ये फोर्थ शेल में होगा। एन की वैल्यू हो गई फोर। एल की वैल्यू, एल की वैल्यू के लिए याद रखें आप S P D F zero one two three. S, S कहाँ आ रहा है, जीरो। हमारा ये इलेक्ट्रॉन भी एस में है तो एल की वैल्यू हो गई जीरो। इसके बाद आप इसे बड़ा करें, बड़ा करें, एस में एक ही ऑर्बिट, एक ही ऑर्बिटल होगा फोर एस वन, ये एक इलेक्ट्रॉन है, बीच में लिखिए जीरो, आपने जीरो लिख दिया, एम की वैल्यू हो गई जीरो, एस की वैल्यू हो गई ऊपर की ओर है इसीलिए plus half. Thank you, I hope you enjoyed the video.